नमस्कार दोस्तों, अभी बात करेंगे यहाँ पर railway ntpc परीक्षा में क्या सेफ स्कोर रहेगा फेज वन वालों के लिए। जी हाँ दोस्तों, फेज़ वन वालों के लिए या फिर अदर फेज के लिए, क्योंकि आप सभी को पता है यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ में यहाँ पे जो डाउनलोड होने वाले हैं कॉल लेटर आपके थोड़े ही दिनों बाद में आपका एग्जाम भी यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा अट्ठाईस से। आपकी सिटी इंटीमेशन सभी के आ चुके हैं और कितना सेफ स्कोर रहेगा इसी के बारे में भी यहाँ पे वीडियो में चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पे पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पोस्टों पे यहाँ पे जो पास किए जाएंगे कैंडिडेट, सात लाख से ज़्यादा कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया जाएगा। लेकिन जो कट ऑफ है वो आप ये मान के मत चलिए, प्रीवियस के हिसाब से मत मान के चलिए, कंफर्म जो कट ऑफ है बहुत हाई रहने वाला है। जो टाइम मिला है दो साल से ज़्यादा टाइम मिला है, तो उस हिसाब से ये कंफर्म मान के चलिए सेवेंटी से एट्टी नंबर तो आपको लाने ही पड़ेंगे अगर आपको बिल्कुल सेफ होना है, चाहे कोई सा भी जोन हो। अहमदाबाद की अगर मैं बात करूँ सबसे पहले यहाँ पे sixty eight to sixty five, sorry यहाँ पे ई डब्ल्यू एस और जनरल वालों की मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे जनरल 68 के आसपास आपके बनते हैं तो आप सेफ मान के चलिए। वहीं 65 के अराउंड यहाँ पे आपका ई डब्ल्यू एस वालों का रहेगा, 62 के आसपास, 62 से 64 के आसपास यहाँ पे ओ बी सी वाला, और 52 से 55 एस सी और एस टी यहाँ पे 46 से 48, क्योंकि यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है जी हाँ दोस्तों वो हज़ार के आसपास है। वहीं बीस हज़ार चार सौ अस्सी लोगों को यहाँ पे पास किया जाएगा, यानी कि बीस गुना बच्चों को यहाँ पे पास किया जाएगा। सभी जोन में यहाँ पे बीस गुना बच्चों को पास किया जाएगा। तो कन्फर्म है जो कट ऑफ रहेगी अहमदाबाद की वो सेवेंटी के नीचे ही रहेगी, इससे ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, कंफर्म मान के चलिए। जनरल की मैं बात कर रहा हूँ, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी यहाँ पे सेम ही रहने वाला है, ज़्यादा फर्क नहीं आएगा। हो सकता है ओ बी सी थोड़ा सा हाई चला जाए ई डब्ल्यू एस से। अजमेर की बात करें, सबसे top three high cut off में यहाँ पे रहने वाला, हो सकता है नंबर वन या टू पे आ जाइए, क्योंकि यहाँ पे जो कट ऑफ रहेगी दोस्तों 75 नंबर के आसपास रहेगी, कंफर्म मान के चलिए। और ये मैं नॉर्मलाइजेशन के बाद की कट ऑफ बता रहा हूँ, याद रखना नॉर्मलाइजेशन के बाद में कट ऑफ बता रहा हूँ मैं। यहाँ पे 70 से 75 के अराउंड रहेगी। वहीं ई डब्ल्यू एस वाली 68 और ओ बी सी 70 के आसपास रहेगी, 60 एस सी एस टी और अट्ठावन पे आपका एस टी का हो जाएगा। तो कन्फर्म है यहाँ पे जो फॉर्म लगे हुए हैं आप सभी को पता है दस लाख से ज़्यादा, दस पंद्रह लाख से आसपास यहाँ पे फॉर्म है। राजस्थान से ओनली अप्लाई किया है उन्नीस लाख लोगों ने, लेकिन वो अदर अदर जोन में अप्लाई किया है कुछ लोगों ने। तो कंफर्म यहाँ पे जो फॉर्म है टोटल अजमेर जोन के लिए दस लाख के करीब यहाँ पे फॉर्म है। जो टोटल वैकेंसी यहाँ पे सत्रह सौ तिहत्तर, तीस गुना अगर मैं बात करूँ तो ओनली यहाँ पे पैंतीस हज़ार साठ चार सौ साठ लोगों को पास किया जाएगा दस लाख में। ये मान के चलिए कंपटीशन बहुत हाई है आपका, तो कंफर्म सेवेंटी सेवेंटी फाइव के आसपास आपका रहेगा। अगर बात करूँ यहाँ पे अटेम्प्ट की अजमेर में, तो कंफर्म आपको यहाँ पे एट्टी क्वेश्चन तो अटेम्प्ट करने ही पड़ेंगे, चाहे आप कोई से भी जोन टॉप टेन जोन की बात करो अगर हाई कट ऑफ में, तो आपको एट्टी नंबर यहाँ पे के सॉरी यहाँ पे 80 टू 85 क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। नेगेटिव मार्किंग अगर आपकी 18 एक्यूरेसी अगर 80 के आसपास भी रहेगी तो आप आराम से इजीली यहाँ पे क्लियर कर जाओगे स्टेज वन। इलाहाबाद की बात करें यहाँ पे 70 के आसपास आपका स्कोर जाना चाहिए। इलाहाबाद में भी यहाँ पे हाई कट ऑफ रहेगा। और वहीं पे अगर मैं बात करूँ ओबीसी की 65 के अराउंड अगर आपका आता है तो आप बिल्कुल सेफ मानिए, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो 4030 है, लेकिन यहाँ पे अस्सी हज़ार छः सौ लोगों को पास करेंगे। लेकिन जो फॉर्म है सबसे ज़्यादा इलाहाबाद में भरे हुए है, याद रखना मुंबई इलाहाबाद में यहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉर्म है, तो कंपटीशन भी इलाहाबाद में हाई रहेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया अजमेर और इलाहाबाद अभी तक यहाँ पे जितना मैंने बताया है उन दोनों में सबसे हाई कंपटीशन इन दोनों में रहेगा। अगर आपके 70 के आसपास बनते हैं, 70 नंबर आपके आते हैं जनरल में, तो ही आप खुद को सेफ माने। बेंगलोर की बात करूँ 68 के आसपास आपका यहाँ पे कट ऑफ रहेगा और 60 के आसपास ई डब्ल्यू एस वाले, ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहेगा बेंगलोर में इस बार, क्योंकि यहाँ पे जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो इतनी ज़्यादा है नहीं, लेकिन कंपेयर टू 20 टाइम्स यहाँ पे पचास हज़ार लोगों को पास किया जाएगा और टोटल नंबर जो फॉर्म आया है इस बार वो थोड़े कम ही है। भोपाल की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कट ऑफ नो डाउट सबसे हाई रहने वाला भोपाल में भी तीसरे नंबर पर यहाँ पे मान के चलिए आप, तीसरे या दूसरे नंबर पर मान के चलिए भोपाल को 75 के आसपास भी जा सकता है नॉर्मलाइजेशन के बाद में। भुवनेश्वर की बात करें ज़्यादा नहीं रहेगा यहाँ पे 68 और ई डब्ल्यू एस वालों का 62 के आसपास, 60 के अराउंड यहाँ पे ओबीसी वाला और वहीं 50 के आसपास आपका एस सी एस टी रहेगा। बिलासपुर की बात करें यहाँ पे 66 से 64 के अराउंड यहाँ पे रहेगा, वहीं 60 के आसपास आपका यहाँ पे ई डब्ल्यू एस वाला रहेगा। जी हाँ दोस्तों, चंडीगढ़ की बात करें यहाँ पे चंडीगढ़ में 70, जी हाँ दोस्तों 70 नंबर आपको लाने पड़ेंगे चंडीगढ़ जोन में। ई डब्ल्यू एस वाले 4-5 नंबर कम हो तो चलेगा, 62 टू 65 यहाँ पे ओबीसी यहाँ पे बिल्कुल सेफ है चंडीगढ़ में। 55 से 40 के बीच में यहाँ पे एस सी एस टी रहेगा। चेन्नई की बात करूँ दोस्तों, चेन्नई में भी वापस से हाई कट ऑफ रहने वाला है। पोस्ट देख सकते हो, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट दो हज़ार छः सौ चौरानवे, बीस हज़ार मतलब कि सॉरी यहाँ पे तिरपन हज़ार आठ सौ अस्सी लोगों को पास किया जाएगा। कंपटीशन है वो हाई रहेगा इस बार, कंफर्म मान के चलिए। नंबर ऑफ जो एप्लीकेशंस आए वो कुछ ज़्यादा है। गोरखपुर की बात करें बिल्कुल सेफ हो गोरखपुर जोन वाले, बिल्कुल सेफ हो। यहाँ पे 65 मैंने ज़्यादा बता दिया है, 65 से 66 यहाँ पे भी मान के चलिए बिल्कुल आप सेफ हो जनरल के लिए। ओबीसी के लिए 60 नंबर और वहीं 60 के आसपास 58 टू 60 आपका यहाँ पे ओबीसी रहने वाला है। अभी बात करूँ गुवाहाटी जोन की, गुवाहाटी जोन में भी ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहेगा दोस्तों, आराम से आप साठ साठ से चौंसठ के बीच में हो जनरल ई डब्ल्यू एस बिल्कुल सेफ है। पचास पचपन के आस सॉरी यहाँ पे पचपन से अड़सठ अट्ठावन के आसपास यहाँ पे ओबीसी वाला बिल्कुल सेफ है। तो यहाँ पे करीब करीब यहाँ पे गुवाहाटी की मैं बात करूँ तो ओबीसी और ई डब्ल्यू एस की सेम रहेगी। जम्मू वाले बिल्कुल यहाँ पे सेफ है, सिक्सटी के आसपास नंबर ले आओ आप, आराम से आप क्लियर कर जाओगे स्टेज वन। वहीं अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ओबीसी वालों की पचास के आसपास और ई डब्ल्यू एस वाले भी यहाँ पे पचास के आसपास बिल्कुल अपने आप को सेफ मानिए।
कोलकाता रीजन की बात करते हैं दोस्तों 68 के अराउंड आपका यहाँ पे कट ऑफ रहने वाला है। 64 4 5 नंबर यहाँ पे आपका मान के चलिए ईडब्ल्यूएस के लिए 66 नंबर ओबीसी, 58 यहाँ पे एससी और एसटी 46, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे 3000 के अराउंड है और 20 गुना बच्चों यानी कि 60,000 के आसपास बच्चों को यहाँ पे पास किया जाएगा। मालदा की बात करें यहाँ पे मालदा में हमेशा कट ऑफ कम ही रहता है क्योंकि यहाँ पे पोस्टें भी बहुत कम होती है, लेकिन अभी इस बार थोड़ा इंक्रीज हो सकता है यहाँ पे कट ऑफ। देख लीजिए आप सीधा सा यहाँ पे एस सी एस टी का ज़्यादा नहीं रहेगा, लेकिन ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में भी यहाँ पे थोड़ा सा फ़र्क देखने को मिलेगा, लेकिन जनरल वाला 60 के आसपास जाएगा ही जाएगा, कंफर्म मान के चलिए। मुंबई की बात करें नो डाउट वैकेंसीज ज़्यादा है और यहाँ पे नंबर ऑफ टाइम्स जो पास किया करेंगे लोगों को वो भी यहाँ पे तिहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे पास किया जाएगा, तो इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, 66 से 68 के बीच में रहेगा आपका जनरल वाला कट ऑफ। ईडब्ल्यूएस की बात करें आराम से आपका इजीली 62 के आसपास भी आता है तो पास हो जाओगे। मुजफ्फरनगर मुजफ्फरपुर सॉरी मुजफ्फरपुर में यहाँ पे देख लीजिए 6580 टोटल नंबर जो पोस्ट है वो तीन सौ उनतीस है, लेकिन यहाँ पे बहुत कम लोगों ने अप्लाई किया है, तो उस हिसाब से हो सकता है यहाँ पे कट ऑफ थोड़ा कम रह जाए, क्योंकि ये मान के चलिए जहाँ पे कट ऑफ जहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट कम है तो वहाँ पे लोग फॉर्म भी नहीं भरते, बहुत कम भरते, लेकिन ये मान के चलिए आप 68 तो फिर भी कट ऑफ चली जाएगा जनरल का, हो सकता है एस सी एस टी यहाँ पे कम रहे। पटना की बात करूँ, पटना नो डाउट सबसे ज़्यादा हाई स्कोरिंग रहेगा आसपास के एरिया के हिसाब से। अगर मैं जोन के हिसाब से बात करूँ हाई कट ऑफ जाने वाला है, 70 के अराउंड आपका लाना पड़ेगा, 65 के आसपास भी आप ई डब्ल्यू एस पर हो तो भी लाना पड़ेगा आपको ई डब्ल्यू एस वालों को। अभी बात करते हैं रांची जोन की। रांची जोन में 62 इससे 64 यहाँ पे बिल्कुल सेफ है, ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे कम थी, उस हिसाब से यहाँ पे कम लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया है। सिकंदराबाद की बात करें सबसे हाई कट ऑफ रहने वाला है टॉप पाँच में जो मैंने बता दिया आपको, अजमेर, इलाहाबाद, सिकंदराबाद, मुंबई सबसे लास्ट में रहेगा, इतना ज़्यादा हाई नहीं रहेगा, लेकिन ये तो मान के चलिए अजमेर, इलाहाबाद और सिकंदराबाद सबसे हाई रहने वाले हैं। सिलीगुड़ी की बात करूँ 66 के आसपास यहाँ पे रहेगा, 66 से 68 के आसपास, और 60 के आसपास ई डब्ल्यू एस वाला बिल्कुल सेफ है। फाइनली त्रिवेंद्रपुरम की बात करें यहाँ पे कट ऑफ थोड़ा हाई रहेगा क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसीज के हिसाब से यहाँ पे जो पास करेंगे वो 17,940 लोगों को ही किया जाएगा, तो उस हिसाब से नंबर ऑफ वैकेंसीज के हिसाब से यहाँ पे थोड़ा हाई रहेगा जनरल का कट ऑफ। ओबीसी 60 और 60 70 के आसपास, 60 70 के बीच में यहाँ पे जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी का रहेगा, वहीं 50 से 40 के बीच में एससी एसटी का रहेगा। तो ये थी सारी कट ऑफ। जो भी आपको नीचे डाउट है और सेफ स्कोर दोस्तों ये रहेगा नॉर्मलाइजेशन के बाद में, मैंने ये सेफ स्कोर बताया नॉर्मलाइजेशन के बाद में, तो आप ये मान के चलिए इस बार जो नॉर्मलाइजेशन होगा उसमें 30 या 40 के आसपास नंबर नहीं बढ़ेंगे, नया फॉर्मूला लागू हो चुका है, तो इस हिसाब से मान के चलिए आपके 10 नंबर भी बढ़ रहे हैं तो बहुत ज़्यादा है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो अगर आप 60 नंबर ला रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका 70 हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। तो इस हिसाब से कंपटीशन इस बार बहुत ज़्यादा है, तो इस हिसाब से कट ऑफ जो मैंने बताई है दोस्तों, ये मान के चलिए इतने तो नंबर आपके होने ही चाहिए। तो गुड अटैम्प्ट फेज़ वन वालों के लिए या फिर अलग अन्य अगले फेज़ वालों के लिए मैं यही कहूँगा कि यहाँ पे 80 टू 85 क्वेश्चन तो आप करके ही आओ, तभी आप खुद को सेफ मान सकते हो, क्योंकि नेगेटिव पंद्रह बीस क्वेश्चन भी होते हैं तो आपके आराम से साठ पैंसठ नंबर अगर आते हैं तो नॉर्मलाइजेशन में सत्तर बहत्तर के आसपास पहुंच जाओगे। तो इसलिए एक अटैम्प्ट ज़्यादा करके आइए, लेकिन नेगेटिव मार्किंग भी मत करना इस चक्कर में। तो धन्यवाद दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक सभी को।